Hello friends, welcome to my channel Learn English with Cherry once again. आज का हमारा टॉपिक है क्वेश्चंस के ऊपर। किसी के क्वेश्चंस के ऊपर क्वेश्चन कैसे पूछें, या फिर कई बार हमारे माइंड में आता है अरे यार मैं तो सोच ही नहीं सकती कि ये कैसे काम करता होगा, अरे यार मैं तो अंदाज़ा ही नहीं लगा सकती कि ये कैसे काम करता होगा। तो इस तरह से आप कई बार किसी से कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं लेकिन उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट नहीं कर पाते। तो आज आप सीखेंगे इस वीडियो में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस जो आप दूसरों से पूछना चाहते हैं by using how. So let's continue. अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस रेड सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप सारे नोटिफिकेशन रिसीव कर सको जो भी मैं नया इसमें वीडियो अपलोड करूंगी। इसके साथ ही आपका एक बेल साइन आएगा, आप उस पर ज़रूर क्लिक करें। You can get all the notification of new videos. Let's continue with the first question. अब जैसे आपसे कोई पूछता है how are you, हम अक्सर कहते हैं we are fine thank you. बाद में हम फिर उससे भी पूछना चाहते हैं तो दोबारा से how are you कहना थोड़ा अजीब लगता है। You can say how about you. तो किसी के क्वेश्चन के बाद में आप उसके बारे में पूछना चाहते हैं, आप जनरली इतना बोल सकते हैं how about you. So next is like आपने कोई टाइम फिक्स किया है किसी चीज़ के बारे में, तो हम उस टाइम के बारे में कंफर्म करना चाहते हैं, how about 12:45। Next, जैसे हम कहते हैं कि आप कैसे मैनेज करते हो ये सब कुछ, how do you manage all the things. अब कई बार हमसे कोई पूछता है कि आपको ये पता है, तो हम कहते हैं मुझे कैसे पता होगा, how do I know that. कोई ऐसी सिचुएशन होती है कि कोई किसी प्रॉब्लम में फंस गया है, तो हम कहते हैं कि वो वहाँ से कैसे बचे, how did they escape, या तुम वहाँ से कैसे बचे, how did you escape. कई बार हमें अपने बॉस को कन्विंस करना होता है तो हमें लगता है कि अच्छा यार तूने कन्विंस कर लिया, कैसे कर लिया, how did you convince the boss, या how did you convince your mom, या कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं। किसी से पूछना चाहते हैं कि आपका वीकेंड कैसा रहा, सैटरडे संडे क्या किया आपने, how was your weekend, या how did you spend your weekend.
अब यहाँ पे है कि कोई मशीन है, कोई भी नया मोबाइल लिया है आपको, आप कहते हो कि दिखाओ यार ये कैसे काम करता है, show me how it works. अब कहीं आप रुके हुए हैं किसी होटल में या किसी भी जगह, तो आप उसे पूछना चाहते हैं कि रात को कितने बजे तक खुला रहेगा, how late are you open. अब जैसे कोई फ्रेंड है वो कहीं घूमने गया तो हम पूछते हैं आप कितनी देर तक वहाँ पे रुके, how long did you stay there. अब ये एक जनरल सा हम बोल देते हैं कि पता नहीं चीज़ें कैसे बदल जाती हैं, how did things turn out. तुम्हें पता है कि ड्राइव कैसे करते हैं, कार या स्कूटर, किसी के बारे में भी पूछना चाहते हैं, do you know how to drive the car. ये हम अक्सर ही पूछ लेते हैं कि आपके कितने बच्चे हैं, how many kids do you have. अब ये क्वेश्चन पे क्वेश्चन की बात होती है। कोई हमसे पूछता है कि आप कितने साल के हैं, तो हम कहते हैं आप क्या सोचते हो कि मैं कितने साल की हूँ, how old do you think I am. मुझे और कितनी देर वेट करनी पड़ेगी, how long do I have to wait. मैं सोच सकता हूँ कि आपको कैसा लग रहा होगा या आपने कैसा फील किया, I can imagine how you felt या how you are feeling now. कई बार हम new suit, new shoes, new purse कुछ भी लेते हैं, हमें पूछने की आदत है अरे यार कैसा लग रहा है ये। Then you can ask how do you like my new suit, how do you like my new purse. जैसे वही था, पहले भी क्वेश्चन था कि जैसे हमें कुछ नहीं पता लगता है कि वो कैसे काम करता है, ये कैसे करना है, प्लीज़ मुझे बताइए, show me how to do it please. कोई बुक आपने इशू करी है या किसी से मांगी है या कोई भी चीज़ हो सकती है, आप पूछना चाहते हैं कि मैं उसको कितनी देर के लिए रख सकता हूँ, how long can I keep this book, या बुक की जगह आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं। रेंट पूछना है आपको किसी चीज़ का, how much is the rent per month, महीने भर का रेंट कितना होगा। ऐसे ही आप पर डे भी पूछ सकते हैं। किसी को आप एक से ज़्यादा बार मिलते हैं तो हम कहते हैं कि आपको मिलके बहुत खुशी हुई, how nice to see you again dear. यहाँ पे है I can't figure out, ये आपने सुना होगा how to upload an image, कि इमेज कैसे अपलोड करते हैं। लेकिन I can't figure out means मैं तो अंदाज़ा ही नहीं लगा सकती। I can't figure out how to upload an image, मैं तो अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती कि इमेज को कैसे अपलोड करते हैं। तो इसकी जगह आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, like I can't figure out how to solve the puzzle. कई चीज़ों में हमें लगता है कि यार इसको तो मैं अंदाज़ा ही नहीं लगा सकती कि ये कैसे होगा। In that case you can use these words, I can't figure out. I can't figure out how to solve this problem. अरे इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, मैं तो इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती।
How do you plan to get home? अब यहाँ पे दोनों तरफ का मीनिंग होता है कि गेट होम मीन्स आप घर लेने का अगर आप सपोज सोच रहे हैं तो हम सोचे कि आप कैसे उसको प्लान कर रहे हैं। कोई आपसे पर्सन मिलता है, बाद में आप कोशिश करते हो कि मैं उसका फ़ोन नंबर ले लूँ, तो हम कह सकते हैं how can I get in touch with you, please give me your phone number. कई बार हम बच्चों के स्कूल ही जाते, हम टीचर से बात करते हैं कि आप स्टूडेंट्स को किन किन बेसिस पे असेस करते हो, क्या सिर्फ उनके मार्क्स के बेसिस पे? How do you assess your students? How long do I have to stay here? मुझे यहाँ पर कितनी देर तक रहना होगा? How long do I have to stay here? कब तक मीटिंग शुरू हो जाएगी? How soon will the meeting begin? आप अपना फ्री टाइम कैसे पास करते हैं? How did you spend your free time? आप कितनी देर तक अपना सांस रोक के रख सकते हैं? How long can you hold your breath? कई बार आपको किसी चीज़ के स्पेलिंग नहीं पता होते तो आप उसको कह सकते हैं इस तरह से, I don't know how to spell the word. अब यहाँ पे है एक sentence, I don't quite know. Quite know means मुझे बिल्कुल भी नहीं पता। I don't quite know how it happened, कि ये कैसे हुआ। अब कई बार हम किसी से पूछना चाहते हो कि आपको उस पर्सन के बारे में कैसे पता चला। How did you get to know that person? आप दोनों कब से इकट्ठा हैं? How long have you two been together? कई बार दो पर्सन हमेशा अपनी ओपिनियन देते हैं और सेम होती है, फिर हम कहते हैं अरे इस बार तुम्हारी दोनों की ओपिनियन कैसे चेंज हो गई, आपकी राय कैसे बदल गई। How does your opinion different from him या his opinion. अरे आप फेसबुक पे कितना टाइम बिताते हैं, एक इस तरह से बोलते हैं, एक हम पूछ रहे हैं आप कितना टाइम फेसबुक पे बिताते हैं। How much time do you spend on Facebook. हम अक्सर जैसे कुछ ऑर्डर करते हैं ऑनलाइन या किसी भी तरह से, तो हम पूछते हैं कि हमें डिलीवरी के लिए कितना वेट करना पड़ेगा। How long do I have to wait for delivery. अब यहाँ पे आपने देखा होगा I have to word हमने बहुत सारे सेंटेंसेस में यूज़ किया। वहाँ पे होता है कि पड़ेगा, कितनी देर वेट करना पड़ेगा, तो उस हिसाब से हम इसको यूज़ करते हैं I have to. अब किसी को अच्छा वायलिन बजाना आता है या कोई अच्छा पियानो बजाता है तो हम पूछते हैं आपने कहाँ से सीखा। How did you learn how to play the violin. ठंड के मौसम में, बल्कि आजकल तो बहुत गर्मी है <laughs> तो we can say कि ये पता नहीं गर्मी कब तक रहेगी या ये ठंडा मौसम कब तक रहेगा। How long will this cold weather continue या हॉट वेदर कंटिन्यू। ये अक्सर कई बार हम बोलते हैं कोई मेहमान आने वाले हैं, अरे यार मैं इतनी सारी चीज़ें कैसे बनाऊंगी, I don't know how to cook too many things.
अब कोई हमारे साथ बहुत ही अच्छा है, काइंड बिहेव करता है, तो हम कहते हैं मैं आपके इस बिहेवियर को कभी नहीं भूल सकती जो आपने मेरे साथ किया। I'll never forget how kind you have been. अब एयरपोर्ट का रास्ता पूछना है या किसी कहीं भी हमें पहुंचना है तो हम पूछ सकते हैं please tell me how to get to the airport. अब ये भी हम कह देते हैं कि अरे यार मैं अपने छोटे बच्चे को कैसे खाना खिलाऊं या कैसे वेजिटेबल्स खिलाऊं। How can I get my toddler to eat vegetables या food, you can say anything. मैं आपको बता नहीं सकती कि ये मेरे लिए कितना मायने रखता है। I can't tell you how much this means to me. मुझे नहीं पता कि मैं इस क्वेश्चन का आंसर कैसे दूं। I don't know how to reply to that question. Please आप मुझे बता सकते हैं कि मैं स्टेशन तक कैसे पहुंचूं। जैसे वो एयरपोर्ट था, बिल्कुल same you can use this sentence also. Could you tell me how to get to the station. अब कई बार कई हमें अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बताते हैं तो हम कहते हैं कि आप इकट्ठा रहो, आप ज़्यादा टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंड करो। तो उस टाइम हम पूछते हैं आप कितना टाइम एक दूसरे के साथ बिताते हैं। How much time do you spend with your spouse. हम एक लॉन्ग ड्राइव में कार पे जा रहे हैं तो उस केस में हम पूछ सकते हैं, जैसे किसी से पूछते हैं यार थोड़ी देर कार रोक के रेस्ट करना कैसा रहेगा। How about stopping the car and taking some.
ये थे आज के हमारे डेली यूज सेंटेंसेस। अगर आपको इसमें से कुछ भी पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक बटन क्लिक करना मत भूलिए। And thanks for watching my videos and liking my videos. आप जो कुछ भी सुनते हैं, जो कुछ भी यहाँ पे वीडियो में देखते हैं, प्लीज़ उसको रिपीट ज़रूर कीजिए ताकि आप उसको इजीली रिकॉल कर सकें। और एक मैंने लास्ट टाइम वीडियो डाला था that was about how to memorize all these things, तो आप उस पर भी एक कुछ आप देख सकते हैं कि किस तरह से आप डेली का डेली आप काफ़ी कुछ वर्ड्स और सेंटेंसेस को याद कर सकते हैं।
So keep watching my videos and don't forget to share, subscribe and like. You can also watch my videos on my Facebook page. Thank you. Have a nice day. Bye-bye.